Hello students, welcome to the next video. तो इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं, जो इस बार के 2024 paper advance में जो आया थे, integer type questions, ठीक है? तो this is integer type 8 to 13 questions आया थे, इसके अंदर question number 8 से लेके 13 तक, instructions देखे लेते हैं, एक बार इसमें क्या instructions आया थी? कि अगर आपने question को सही किया तो आपको मिलेंगे बचार number और गलत या फिर नहीं भी किया, तो दोनों ही case में आपको 0 मिलेंगा, attempt तो करना ही चाहिए आपको, ठीक है? चलिए, तो पहला question जो आया है यहापर, functional equation का आया है, functional equation अगर आपर दिखो के तो काफी hot topic बन चुक है, J-E main के लिए भी, यूंकि J-E main में भी question बहुत सार आया थे, advance अभी इस बार आ गया, तो easy question है काफी है, easy to moderate level का question है, functional equation से आया है, तो करते है solve इसको, तो question में क्या दि चेक के हम समझ गए, यह तो functional equation Fx equal to Kx के बारे में बात हो रही है, ठीक है, और एक और functional equation है, R से लेके 0 से infinity, यह है exponential function की functional equation, कि सब हमने पढ़ी भी है already, तो यह मैं मान लेता हूं Gx जो है, A power x है, ओके, तो इसमें F minus 3 by 5 दिया हुआ है, G minus 1 by 3 दिया हुआ है, आपको इसकी value तो एक काम करते हैं, पहले Fx और Gx निकाल लेते हैं, मतलब A की value और K की value निकाल लेते हैं, तो question में given F minus 3 by 5, मतलब की K into minus 3 by 5, इसकी जो value है, that is 12, 12, 3 गया, 4 बच गया, K की value कित्ती आगई बच्चो, minus 5 आगई है, ठीक है, तो minus 20 आगई है, not 5, minus 20, यह 5 into 20 हो जाएगा, तो मतलब की function जो आगया है, Fx, यह आगया minus 20x, पहली चीज, और क्या निकालना है, हमको यहाँ पर Gx निकालना है, तो Gx है A power x minus 1 by 3 पर value मालूम है, A power x, x की जगा minus 1 by 3, इसकी value 2 है, दोनों तरफ cube कर दो, और minus power के साथ, minus 3 power ले लो, तो यह बन जाया है का 1, 2 की power minus 3, 1 by 8, यह आगया 1 by 8 equation हो गई है, या फिर Gx जो बन गया, मारे पास A power x था, 1 by 8 की power x, यह 8 power minus x भी लिसकते हैं, नेक्स हमें F1 by 4 चाहिए, F1 by 4, minus 20 into 1 by 4, minus 5, plus G minus 20, G minus 20, तो, sorry, G minus 2, not 20, 20 तो निकालना मुश्किल हो जाता है, आपर, तो 1 by 8 की power minus 2, मतलब 8 की power 2, 64, minus 8 into G0, G0, G0 कितना आ जाएगा बच्चो, तो 1 आ जाएगा, तो यह कितना आ गया, 64 में से 8 गया, 56 और फिर 5 और चला गया, 51 इसका अंसर है, तो काफी easy question था है, simple साही था, आगे बढ़ते हैं, back contains n balls, probability का again, एक simple साही question है, base theorem लगवायागा, तो 3 balls है, white, W3, 6 ball है, green, and जो बाकी बच्ची हुई balls है, वो blue है, ठीक है, total n balls है, तो मैं blue, यहाँ पर assume कर रहा हूँ, यहाँ जो blue balls है, n में से 3 और 6 गई, n minus 9 जो हमारे पास balls बच रही है, वो सारी के सारी blue है, next assume that blue balls, all the balls are identical, ठीक है, 3 balls are drawn randomly, one after one without replacement, ठीक है, WI, GI, BI का मतलब है, कि हर आइथ ball पे अगर white निकली, green निकली, या ब्लू निकली, ठीक है, तो probability of P, W1, intersection G2, intersection B3, मतलब पहली white, then second ball green, and third ball blue निकलनी चाहिए, तो पहली अगर white, white हमारे पास 3 balls है, तो इसकी probability आजाएगी, बच्चों, 3 by N, next, green, second ball green हो निच चाहिए, अब बच्ची कितनी है निचे, N-1 बच्ची है, क्योंकि without replacement हम ball निकाल रहे है, और green balls थी कितनी, अपने पास 6 थी, तो यहाँ पे 6 हो जाएगा, इस तरीके से blue है, हमारे पास N-3, N-9, sorry, और बच्ची कितनी balls है अपने पास N-2, इसकी value given है 2 upon 5 N, यहाँ से इस equation को simplify करके हम सबसे पहले N की value निकालेंगे, तो यहाँ पर बच्चों, यह N से N cancel हो गया, और कुछ तो मेरे ख्याल से cancel, तो यह 6 और 2 भी कर देता हूँ, मैं 3 बच गया, तो यह 3 into 3 9 है, यह 5 और आ गया, 9 5 जा 45 into N-9 is equal to N-1, N-2, तो यह बन जाएगा 45 N minus, यह कितना बन जाएगा, 450 मैं से 45 बचा दो, 405, minus 405, N square minus 3 N plus 2, तो एक quadratic बन गई अपने पास, N square, 45 N है, minus 3 N, net कितना हो गया, minus 48 N, constant भी निकाल लो, 405 वह जाएगा, 2 मैं आट हो जाएगा, 407, छीक है, इसके factors निकाल ले न, 11 और 37 आएगे, ठीक है, तो यह बन जाएगा, N minus 11, N minus 37, 0, तो N की value या तो 11 है, या 37 है, यह हमें doubt है, कि भाई क्योंसी value सही है, तो अपन second equation पर पहुंच जाएगे, उसको यूज करके निकाल लेंगे, ठीक है, second बोल रहा है कि conditional probability given that पहली तो white है, दूसरी green है, तीसरी कुछ भी हो, and तीसरी उसमें fix कर दूं B3, तो उसकी probability 2 by 9 है, तो मतलब कि numerator में जो आएगी probability of white, green and blue, पहले white, फिर green and blue, अपन पहले white, green and third कुछ भी हो सकता है, यह value दी है, 2 by 9, तो बच्चो यह वाली probability तो अभी अपन निकाल के आए है, देखो, W1, G2, B3, W1, G2, B3, इसकी probability हमें given थी, that is 2 by 5N, तो यह numerator में आगया 2 by 5N, denominator में first ball white होनी चाहिए, तो white कितनी थी, अपने पास 3 ball थी, तो 3 by N, और second ball जो है green होनी चाहिए, यह वो 6 थी, तो 6 upon, और without replacement कर रहा है, N minus 1, थर्ड कुछ भी हो सकती है, तो उसको नहीं लिकारा मैं, 2 by 9, यहां से बच्चों I think N से N जाएगा, 3 से 9 जाएगा, यह भी जाएगा, यहां 2 बच जाएगा, यह 2 से 2 भी cancel कर दो, तो यह N minus 1 ऊपर जाएगा, upon 5 is equals to 2, N minus 1 आगया 10, N आगया 11, तो 11 और 37 था, answer is 11, तो I think easy question ही है, कुछ जाएगा difficult concept यहां पर हमने use नहीं किया, next question पर आते हैं, अब यह question दिखने में बहुत बड़ा लग रहा है, बहुत मुश्किल से लग रहा है, लेकिन आप इस function की study करोगे लकी सी भी, पहले तो simplify हो जाएगा बड़े आराम से, उसके बाद इसको आप break करोगे ना, बहुत अराम सॉल्व उनवाला question था, दिखने में मुश्किल है, but solving में very easy, तो question समझते हैं पहले उसने बोड़ा एक function है, fx यह दिया हुआ है, number of solution of fx equal to 0 निकालना है, basically इसको simplify करके 0 से equate करना है, सबसे पहली चीज तो यार, यह common ही आ रहा है, और denominator same है, तो उसना ही नहीं है, तो क्या मिल गया हमें, sin x plus 2, तो यह मेरी ख्याल से बस इसले लिखा होगा है कि अबच्चा दिखके डर जाए, कि देखो कि तो मुश्किल question है, है नहीं, लग रहा है बस, इन्टू x power 2, 0, 2, 3, 2, 0, 2, 4, x plus 2, 0, 2, 5, डिवाइड बाए, इसमें से यह common लिए, तो है sin x plus 2 बज़ गया, डिवाइड बाए e की power pi x, इन्टू x square, माइनस x plus 3, अब यहाँ पर तुम चाहिए, ऐसे 50 function और लगा दो, कुछ फ़रक ही नहीं पढ़ेगा, यह value तो, जो यह value है, यह हमेशा positive x का discriminant negative है, आप check करो, यह value exponential functions are always positive, sin x plus 2 है, इसकी तो हिम्मत ही minus 1 से 1 है, उसमें आपने 2 add कर दिया, तो यह value भी हमेशा positive है, तो यह सारी आप मान लेदा कोई फाइदा नहीं, कभी 0 नहीं बनेंगे यह, जीरो सिर्फ यह बन सकता है, x power 2 0 2 3 plus 2 0 2 4 x plus 2 0 2 5 equal to 0, इसके solution चाहिए हमको basically, और यह भी odd power का polynomial है, तो इसको differentiate अगर मैं करूँ, उसको मैंने g x मान लिया, तो g dash x अगर अगर आपन निकालेंगे ना, तो यह बन जाएगा 2 0 2 3 into x की power 2 0 2 2 plus 2 0 2 4 equal to 0, यह तो completely positive चीज नहीं है, मतलब f dash x is increasing, यह अगर इसको g माना है, तो g dash x is positive आपन जी x is an increasing function, एक बार minus infinity पे value चेक करो, minus infinity आ रहे है, odd power है ना, और plus infinity पे infinity आ रहे है, मतलब इसकी जो range है, minus infinity से रहे है, plus infinity बढ़ता रहे है, तो बीच में बस एक बार कभी यह 0 को touch कर जाएगा, that means, इसका एक solution आएगा, क्या पुछा है, number of solution पुछे तो एक ही answer है, I hope it is clear, चलिए, आगे बढ़ता है, next question, vector P दिया हुआ है, vector Q दिया हुआ है, और एक लंबी सी equation बना दिये, कुछ, जादा मुश्किल concept नहीं है, हलकी सी calculation है, यह अगर आपने अच्छे से कर ली, तो question बड़े अराम से बन जाएगा, सबसे पहले इसको निकाल लो, अगर आपने P cross Q निकाल ले तो, P minus 2Q, 2P plus Q तो बड़ा असान है, तो पहले निकालते है P cross Q, तो यहाँ पर लिखा I, यह J, यह K, P में कौन है, 2, 1, 3, 2, 1, 3, और Q में है 1, 1, minus 1 and K, 1, minus 1 and 1, ठीक है, तो P cross Q vector निकाल लेते हैं, तो यह आजाएगा I से multiply किया 1 plus 4, ठीक है, 5 I cap, और minus J के साथ में 2, minus 3, minus 1, then we have K के साथ में minus 2, minus 1, minus 3 K, ठीक है, बच्चों clear है, I से किया तो 1 और साथ में 3 add हो गया, ठीक है, 1, 3, यहाँ पर 4 आएगा, 1 plus 3, 4, फिर minus J लिखा, 2, minus 3, minus 1, और K के साथ में minus 2, minus 1, हमेशे अपनी calculation verify कर लो, ऐसे case में, एक गलती starting में करोगे, पूर equation करा बजाएगा, ठीक है, तो यह क्या बन गया, 4 I cap, plus J cap, minus 3 K, यह आगया P cross Q, चलिए, तो यह तो right hand side वाली value है, यह निकाल लेते हैं एक बार, alpha 2 P plus Q, आए पर चलते हैं, 2 I, इसका भी 2 करना है, 4 I plus I, 5 I cap, J में देखो, 2 से multiply करके, 2 J minus J, कितना आगया, plus J, 6 K plus K, 7 किया गया, next, beta into P minus 2 Q, मतलब कि, इसमें से, इसका double minus करना है, कर देंगे, P minus 2 Q, तो 2 minus, यह कितना आ जाया कि देखो, P minus 2 Q करना है न, तो 2 में से, इसका double गया, तो यह कितना आ जायाएगा, 0 I cap, फिर next J पे चलते हैं, इसमें से इसका double अटाना है, तो 1 में से, इसका double गया, add हो गया है तो, 3 J cap, then we have, 3 K cap, minus 2 K cap, plus K cap, okay, and gamma times, यह वाला vector, 4 I plus J minus 3 के, ठीक है, clear है, सारे I J के इकटे करो, I के साथ में, 5 alpha, यहाँ पर J तो ही बीटा तो ही नहीं, ठीक है, और, यहाँ पर क्या आ जायाएगा, 4 gamma, okay, then we have J cap, J cap के साथ में कौन आएगा बच्चों यहाँ से, यहाँ से आएगा alpha खाली, और, यहाँ से, 3 beta, और, यहाँ से, gamma, okay, next part, K cap के साथ में कौन कौन आता है, यहाँ से कौन आएगा, देखो, K cap के साथ में, 7 alpha, then we have, just beta, and minus 3 gamma, अब इसकी value गिवन है, कितनी, 15 I के है, plus 10 J के है, plus 6 K के है, मतलब इसकी जो value है, 5 alpha plus 4 gamma, this is equals to 15, I को I से compare, J को J से compare, K को K से compare, यहाँ सा इस बच्चुलेटिव है, बच्चों में कुछ अलग concept नहीं है, ठीक है, next equation मनेंगे, alpha plus 3 beta plus gamma, alpha 3 beta plus gamma, इसकी value कितनी आ गई, 10, then we have 7 alpha plus beta minus 3 gamma, 7 alpha plus beta minus 3 gamma, और इसकी value है 6, तो देखो, हमें चाहिए gamma, question में क्या मांग रहा है, वो, gamma की value, तो तीन equation है, alpha, beta eliminate कर देते हैं, पहले इन दोनों को use करेंगे, और beta को eliminate कर देते हैं, तो यहाँ पर देखो, पहली equation तो पता है, हमारे पास 3 beta, इसको भी 3 beta बना दे, तो multiply by 3, तो यह बन गया, 21 alpha, 3 beta minus 9 gamma, 18, तो मान लो यार, यह third है, यह second है, यह first है, तो मैं third में से, second को minus कर रहा हूँ, 21 alpha में से alpha गया, 20 alpha, 3 beta से 3 beta गया, cancel, minus 9 gamma और minus gamma, minus 11 gamma, minus 10 gamma, sorry, minus 10 gamma, is equals to 18, minus 10, 8 आगया, ठीक है, बच्चो, तो 20 और 10 और 8 का रिलेक्शन दिख रहा है, मेरे को, यहाँ पर मेरे पास value किसकी है, 5 alpha, plus 4 gamma, एक काम करते है, इस पूरी equation को, 60 से कर दो, sorry, इस पूरी equation को, 4 से multiply कर दो, first equation को, उससे क्याएगा, 20 alpha बन गया, cancel कर देंगा भी, और 4 gamma की जगे, कितना मिल जाएगा आपको, 16 gamma मिल जाएगा, और यहाँ पर 60 मिल जाएगा, फिर से minus कर दो, इस में से, मान लो यह fourth है, यह fifth है, fifth में से आप fourth को minus कर दो, देंगो क्या मिल रहा है, 20 alpha से 20 alpha गया, minus 16, और यह आजाएगा आपके पास, देखो, यह plus 16 था, 16 alpha, 16 gamma, minus of minus 10 gamma, 26 gamma, 60 minus 8, 52, gamma कितना आगया? 2, ठीक है, आंसर इस 2 for this question, बस अगें, concept was very easy, अगर आप तेश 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 चलकुलेशन करोगे, जल्दी सॉल कर सकता इस question को, okay, next move on to the, next question है, मारे पास, a normal with slope, normal की slope दी है, is drawn to the point, from the point 0, 0, minus alpha से slope 1 by root 6 की एक normal draw करी, इस parabola पे, ठीक है, where a positive है, अच्छी बात है, l be the line passing through 0, minus alpha, and parallel to directrix of parabola, okay, तो बहुत simple सा concept है यह तो, और फिर latest rectum की value दे रखी है, r और s दिया है, a b, अभी जो line बदा है थी थी न मैंने आपको 0, minus alpha से निकल रही है, directrix के parallel, उसने a or b पे cut किया, a b का square जो है उसको, a b length का square है, उसको s define कर दिया, r define कर दिया length of lattice rectum, और कहा है r by s का ratio 1 by 16 है, तो आप मुझे बताओ, a की value है 24, a की value, तो basically हमें यहाँ पर r चाहिए, s चाहिए, a चाहिए, और alpha चाहिए, यह सारी values निकालेंगे 1 by 1, तो start करते हैं सबसे पहले, slope पता है, slope of normal पता है मेरे को, ठीक है, तो dy by dx निकालते है, dy by dx कितना आएगा बच्चो, dy by dx, 2x is minus 4 a dy by dx, अगर slope of normal 1 by root 6 है, तो dy by dx minus root 6 हो जाएगा, तो 2x minus 4 a, minus root 6, x कितना आगया देखो, minus से minus हटाओ, 2 और 4 हटाओ, 2 बच गया, x equals to 2 root 6 a, x coordinate जहाँ पर normal draw हो रही है, वो मिल गया, y coordinate भी निकाल लेते हैं, तो क्या equation है मारे पास, x square equal to 4 a y, तो y आजाएगा, x square upon minus 4 a, x अभी निकाल के आएगा, इसका square करो, 4 into 6, 24, 24 a upon minus 4 a, a से a गया, 24 a square स्वेर, तो 1 a जाएगा, ठीक है, और 4 गया, 6 आगया, minus 6 a is the y coordinate of the point of contact, तो उस point coordinate से आगया, 2 root 6 a, minus 6 a, इस point पर normal draw हुई है, कौन से point है, 0, minus alpha से draw हुई है, तो एक काम करते हैं, अगर आप इस parabola को देखोगे, तो y square equal to minus 4 a, य कुछ इस type का parabola है, यहाँ से normal draw हुई, कुछ ऐसा normal मान लेते हैं, यह coordinates मिलके, जो मैंने आपको बताए हैं, और रही बात, यह coordinate जो है, यह 0, minus alpha given है, ठीक है, तो यहाँ से बच्चो, हमने अभी slope का use कर लिया है, अब मुझे यह भी पता है, कि अगर मैं इसकी equation डालू, इस point पर, अगर मैं equation of normal लिखूँ, तो वो 0, minus alpha से pass करेगी, उससे क्या है, alpha और a में आपको relation मिल जाएगा, so let's write the equation of this line, इसकी equation लिखेंगे, slope 1 by root 6 है, point वो रहा, ठीक है, तो equation of normal हो गया, y minus minus 6 है, तो y plus 6 a लिख रहा हूँ, m, m is 1 by root 6, x minus a, x minus 2 root 6 a, इसको pass कराना है, 0, minus alpha से, x को 0 और y coordinate minus alpha, तो minus alpha plus 6 alpha, 1 by root 6, यह 0, तो minus 2 root 6 a, ठीक है, तो यह root 6 से root 6 सटाओ पहले तो, तो minus alpha plus 6 alpha, यह मिल गया बच्चों अपने को 5 alpha, ठीक है, sorry, a है, minus alpha plus 6 a है, sorry, my bad, तो यह minus alpha plus 6 a is equals to minus 2 a, तो minus alpha is minus 8 a, alpha की value आगई है 8 a, चलो, फर्स्ट equation मिल गई, alpha और a के बीच का relation, alpha is equal to 8 a, आगे बढ़ते हैं, next up जो हमको यह condition दिये न, r by s, तो r चाहिए और s चाहिए, तो r तो क्या है बच्चों, length of lattice rectum है 4 a, s क्या है, a b का square, a b point कौन है, यहां से आपने parallel draw किया, तो यह a आ गया, यह b आ गया, basically आपने parabola को intersect करवाया है equation, y equal to minus alpha से, तो basically parabola के अंदर आपने को minus alpha put करना है y की जगा, तो x square minus 4 a y की जगा minus alpha, तो यह बन गया बच्चों 4 a alpha x square, आपको 2 points मिलेंगे, एक मिलेगा 2 a alpha, 2 root a alpha, एक minus 2 root a alpha, तो जो net distance आएगी, वो आएगी 4 root a alpha, तो a b की value है, 4 root a alpha, a b square आ जाएगा, 16 a alpha, आप r by s कर लो, आपको divide करना है r और s को, r है 4 a upon 16 a alpha, इसकी value 1 by 16 गिवन है, a से a गया, 4 और 16 गया, तो alpha यहाँ से बच्चों, कितना आ जाएगा 4, alpha 4 आ गया, और 8 a, आपको 4 दे रखा है, alpha is 8 a, तो 8 a 4 है, a की value 1 by 2, a आ गया बच्चों 1 by 2, और चाहिए क्या हमको, हमको required है value of 24 है, 24 into 1 by 2, 12 आ गया है, moving on to the next question, तो next question में बच्चों हमें दिया है, let the function f, 1 infinity से, r और, कुछ-कुछ ओड़े, definition अच्छी है, इस question की, this was a really good question, यह तो पूरे paper में एकी question अच्छा लगा मुझे तो, यह वाला question काफी अच्छा था, तो इसको समझते हैं पहले क्या कहा रहा है, कि f, t एक function define गया, 2n plus 1 minus t ऐसे करके बढ़ा सारा function, अगर, जो t की values है, वो कहां से कहां है, 2n minus 1 से लेकर 2n plus 1 है, लेकिन अगर वो odd number है, 2n minus 1, in that case, हम simply put कर देंगे, minus 1 की power n plus 1, 2, सबसे पहला कहा हम आपने इस function को define करेंगे, बात में देखेंगे question में करना क्या है, अगर function की definition समझ गए, तो बड़ा असान question है, तो पहले इन सब values पे देखे function है क्या, तो अगर मैं मान लेते हैं, t की value 1 ले लेता हूं, 2n minus 1, n को n natural number है, तो n की values put करते हैं 1 by 1, तो अगर हमने n को let's say 1 put किया, तो t कितना हो गया बच्चों, 2n, 2 into 1, 2 minus 1, 1, 1 रखा अगर n को, तो minus 1 की power 2, minus 1 का square बन गया है, into 2, तो function कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, इस तरीके से अगर मैं 2 put कर रहा हूं, तो 2n minus 1, 4 minus 1, 3, t की value 3 है, ठीक है, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, इस बार odd, तो यहाँ पर add put, तो t equal to 1 पर, n को जब हमने 1 put किया, तो t1 आ आ आ था, 2 रखने पर, t3 आ रहा है, और इस पर value minus 2 है, फिर इस तरीके से t आ जाएगा 5, n रखेंगे जब 3, t और value आ जाएगी 2, n रखो के 4 value आएगी, minus 2, t आएगा 7, तो मिले को, x equal to a t equal to 1 पर तो value मिल गई, 1 से लेकर 3 निकालने है, 3 से 5 निकालने है, 5 से 7 निकालने है, वो यहाँ से मिलेगी, तो पहला case लेते हैं, जब n को 1 रखते हैं, 1 रखो के तो 1 से 3 मिलेगा, तो अब इस वले पार्ट में हमने n को 1 रखना है, that means t 1, 2 लेके 1 to 3, so if t is 1 to 3, let's substitute n equal to 1 in this entire equation, तो यह बन जाएगा 2 into 1, 2 plus 1, 3 minus t, 3 minus t upon 2, into f 2n minus 1, f 2n minus 1, 2n minus 1 की value 1 बन जाएगी f1, f1 बच्चो क्या बन जाएगा, t equal to 1 पर value 2 मिल गया, f1 2 हमने अभी निकाली गए, t equal to 1 पर value f1 एगे, ठीक है, तो यह f1 है से समझो, यह f3 है, यह f5 है, और यह f7 है, f1 से 3 यह निकलेगा, 3 से 5 भी निकलेगा, 5 से 7 निकलेगा, और इस तरहीके से pattern मिल जाएगा, ठीक है, 3 माइनस t by 2 2 रखा, plus n को 1 रखावाएगा, t minus, यह देखो, 2n minus 1 खुद 1 बन जाएगा, t minus 1 by 2, साथ में, f2 n plus 1, मतलब f3, f3 की value minus 2, तो यह 2, यह 2, यह 2, यह 2 कैंसल, क्या मिला, 3 minus t plus t minus 1, ठीक है, और minus हाजाएगा, तो minus t plus 1, this becomes 4 minus 2t, मतलब की t जब 1 से 3 है, तो function 4 minus 2t बन गया है, similarly, हम लोग बाकी values भी निकाल सकते हैं, next हम n को 2 रखेंगे, n को 2 रखना, मतलब अब आपने t को 3 से लेके 5, दो values निकालेंगे, pattern मिल जाएगा हमको, ठीक है, तो अभी आया 4 minus 2t, तो इसको आप चेक करना बच्चों, यह मिलेगा आपको 2t minus 8, और इस तरीके से आपको सारी values मिलती जाएगी, ठीक है, तो function हमने define कर ली है, तो कुछ ऐसा function बन रहा है, कि जब x को आप 1 डालोगे, तो आपको 2 मिलेगा, और फिर 1 से लेके 3 डालोगे, तो आपको 1 से 3 में 4 minus 2x मिल जाएगा, फिर जब आप 3 डालोगे, तो फिर minus 2 मिल जाएगा, फिर जब आप 3 से लेके 5 डालोगे, तो minus 2x की जगे दिखना plus 2x बन जाएगा, 4 की जगे आपको मिलेगा 8, फिर next आपको x मिलेगा 5 पे, next value मिलेगा x equal to 5 पे, यह again 2, यह तो 2 minus 2, 2 minus 2 चलता रहेगा, ठीक है इस तरीके से पूरा function define हो गया, अब next क्या पूछा है उसने, gx जो है 1 से लेके x ft है, और x 1 से infinity होगा इस gx के लिए, तो alpha denote number of solutions of equation gx equal to 0, gx equal to 0 के solution चाहिए 1 से लेके 8 के बीच में, ठीक है, और Newton-Lebani से gx निकाल लेते हैं, gx दिया हुआ है 1 से x ft dt, ठीक है, तो differentiate on both the sides आपको g dash x मिल जाएगा fx, यहां से मुझे पता लग गया कि fx को, g dash x अगर हम निकालें, तो वो मिल जाता है fx, तो basically हमें यह देखना है कि g dash x मतलब की gx का बात है, जब आप 1 से लेके x plug integrate करते है ft dt को, तो मेरी बात ध्यान से सुनो, इसको अगर मैं graph plot कर दूँ, किसका, इस fx function का, तो क्या अपनी बात नहीं बन जाएगी, तो अपने को यह 1 है, यह 3 है, यह 5 है, इस तरीके से pattern follow करना है, तो 1 से function start होगा, 1 पे value 2 है, 1 पे value 2 है, और आप यहां पे 1 put करोगे, 1 पे 4 minus 2, 2 आ रही है, 3 put करो, 4 minus 6, minus 2, तो यह 3 तक minus 2 पहुंच जाएगा, ठीक है, 3 पे minus 2, ऐसा कुछ, फिर आप 5 पे check करो, अब देखो, यहां पर फिर से minus 2 पहुंच गए, अब आप 5 पे check करना, फिर plus 2, फिर 7 पे minus 2, इस तरीके से values इसकी आती रहेंगी, अब हमें 8 तक solution चाहिए, अब G-X अगर F-X है, मतलब F-X का जो area है, वो G-X define करेगा, ठीक है, तो मतलब कि आपको area देखना है, तो यह symmetric है, तो यह area इसको cancel out कर देगा, तो up to 3 is 0, मतलब कि G-3 0 मिल गया, similarly 5 तक area balance out हो जाएगा, तो वो भी 0, and 7 भी 0, इसके अलावा next हमें required ही नहीं है, क्योंकि 1 से लेके 8 तक पूछा है, सारे odd पर basically net area 0 बन रहा है, ठीक है, तो यह 3 values क्या आगई हमें, 0 मिल गी, तो alpha is equal to 3, 3 solutions है, next क्या पूछा है अपन से, next we have to find limit G-X upon X minus 1, X tends to 1, limit X tends to 1 plus G-X upon X minus 1, अगर आप X को 1 डालोगे तो G-X 1 से 1 integration हो जाएगा, वो तो 0 गया, तो G-1 तो 0 है, यह पता लग गया, तो मतलब कि G-1 0 और नीचे भी 0, 0 by 0 फाम है, L-Hospital लगाओ, differentiate both in the numerator and denominator, तो G-X upon 1 बन जाएगा, limit X tends to 1, तो basically G-1 चाहिए, G-1 तो F-1 ही है, ठीक है, लेकिन 1 plus बोला है उसने, ठीक है, सिर्फ 1 पर value नहीं चाहिए, F-1 plus, मतलब कि 1 से जस्ट बड़ी value, तो 1 से जस्ट बड़ी के लिए function follow हो रहा है, 4-2X, 4-2X limit X tends to 1 plus, X को 1 डाल दो 4-2, 2 आ जाएगा, तो बच्चों, बीटा की जो value है, जो 2 आ गई, alpha जो है 3 आ गया, alpha plus beta 5, this was a really good question, I hope आपको समझ में आ गया होगा, so बच्चों ये था, section 3 के solutions, next video में आपके लिए मैं लेके आ रहा हूं, section 4 के solutions, जो कि paragraph form में थे.